हे गाइस, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी लोग ठीक होंगे, स्वस्थ होंगे, सेहतमंद होंगे। और आज का वीडियो का टाइटल एंड थंबनेल देख के आप समझ ही गए होंगे, मुझे कुछ बहुत ज़्यादा बताने की ज़रूरत नहीं है। एंड आज मैं आपको एक बहुत ही गुड न्यूज़ देने वाली हूँ। एंड ये जो गुड न्यूज़ है वो मैं आप सभी लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। एंड uh, मुझे जैसे ही गुड न्यूज़ मिली तो मैंने लाइव भी किया था एंड कई सारे व्यूवर्स ने वो लाइव भी ज्वाइन की थी। So thank you so much. And uh, बस आप लोग का प्यार एंड सपोर्ट ऐसे ही बना रहे और uh, बस ऐसे ही आप लोग मुझे सपोर्ट करते रहो। तो गाइज़ आज मैं आपको बताने वाली हूँ जो भी मेरी मेहनत का फल है वो मैं आपके साथ शेयर ज़रूर करना चाहूँगी, क्योंकि आ, मुझे जो भी रिज़ल्ट मिला है मैं इस काबिल बिल्कुल भी नहीं थी। तो चलो बातें बहुत हो गई, वीडियो की तरफ ध्यान देते हैं और वीडियो पूरा देखिएगा, आपको पता चलने वाला है कि मेरी YouTube payment आ गई है, कितना टाइम लगा है, कब आई है और कितने पैसे आए, सारा डिस्क्रिप्शन इस वीडियो में आपको पता चल जाएगा। सो प्लीज़ वीडियो पूरा देखिएगा, स्किप बिल्कुल मत कीजिएगा। तो गाइज़ जैसे कि आपको पता है कि मैं यूट्यूब पे काफ़ी टाइम से हूँ एंड बहुत सारे वीडियोस मैंने डाले भी हैं एंड मैं रेगुलरली डालती भी रहती हूँ। बहुत सारे पुराने व्यूअर्स तो हैं जब से मैंने चैनल स्टार्ट किया जब से लेकर वो अभी तक जुड़े हैं, क्योंकि मुझे पेमेंट मिलने में काफ़ी देर लगी, क्योंकि पेमेंट के पहले जो भी यूट्यूब क्राइटेरिया होते हैं वो कंप्लीट करने में मुझे बहुत सारा टाइम लगा। क्योंकि मैं आपको बता देती हूँ, मेरी छोटी सी स्टोरी है जिससे जो न्यू यूट्यूबर है या जिनका अभी न्यू न्यू चैनल स्टार्ट किया है उनको एक थोड़ा सा मोटिवेशन मिलेगा। तो मेरा यूट्यूब चैनल थ्री ईयर ओल्ड है एंड मैंने अपना यूट्यूब चैनल 2019 में स्टार्ट किया था। 2019 से लेके 2021 तक अभी मुझे पेमेंट मिला है। बताती हूँ उसके पीछे भी क्या रीज़न है। एक्चुअली मैं बताऊँ, मैंने अपना चैनल जस्ट ऐसे ही स्टार्ट कर दिया था। मुझे जस्ट ऐसे ही टाइम पास करना है, कोई रेसिपी या वीडियो डाल दिया करूँगी, that's it. लेकिन धीरे धीरे मेरा वन ईयर ऐसे ही गया, मैंने जस्ट ऐसे ही ध्यान नहीं दिया, ऐसे ही चैनल पे वीडियो डाला, ब्लॉग डाला। आ, लेकिन जब मैं और दूसरे यूट्यूबर्स को देखती थी तो मैं बोलती थी क्यों डालते हैं, क्या है इसका रीज़न, सब कुछ। फिर मैंने जो भी चीज़ें मैंने जानी कि नहीं इसके पीछे बहुत फ़ायदा होता है, बहुत सारे यूट्यूबर्स हैं जो अर्न भी करते हैं, तो रेगुलरली वीडियो डालना चाहिए, वॉच टाइम इतना कंप्लीट होना चाहिए, सब्सक्राइबर वन थाउजेंड कंप्लीट होने चाहिए, उसके बाद आपका चैनल जो है मोनेटाइज हो जाएगा, फिर आप अर्न कर सकते हो, जिससे आपके चैनल पर ऐड आएंगी, उससे आप जो है अर्न करके ऑनलाइन पैसे कमा सकते हो। ये सारी चीज़ें मैंने जानी, फिर मुझ में और इंटरेस्ट जगा, मैंने कहा मैं कहाँ थी अभी तक। फिर मैंने अब रेगुलरली रूटीन से वीडियो डालना स्टार्ट किया एंड लाइव वगैरह की, और आप लोगों के प्यार एंड सपोर्ट की वजह से आज मैं यहाँ तक हूँ।
So thank you thank you thank you so much. मैं जितना भी thank you बोलूँ कम है, सच में मेरे पास वर्ड नहीं है आप लोगों के लिए रियली, क्योंकि जो भी मैं यहाँ तक पहुँची हूँ मेरा तो काबू नहीं था, सच बता रही हूँ, मेरा काबू बिल्कुल नहीं था। आप लोगों के प्यार ने मुझे यहाँ तक पहुँचाया, जिसकी मैं ढेर सारी आभारी हूँ। एंड मैं आपको चाहे जितना भी शुक्रिया करूँ कम है, मेरे पास शब्द नहीं है सच में। बस उम्मीद यही है कि आप लोग अपना प्यार एंड सपोर्ट ऐसे ही बनाए रखें। एंड uh, उसके बाद फिर जब मेरा मोनेटाइजेशन हुआ, करीबन डेढ़ साल लग गया था मुझे मोनेटाइज होते होते मेरा चैनल, मतलब you know watch time complete करो, सब्सक्राइबर वगैरह गेन करो। उसके बाद डेढ़ साल के बाद चैनल मोनेटाइज हुआ एंड आठ नौ महीने मुझे वन हंड्रेड डॉलर करने में लग गए थे। एक्चुअल में होता क्या है, डॉलर आपको तभी मिलते हैं जब आपका एक टारगेट होता है वन हंड्रेड डॉलर का, वो आपका कंप्लीट होना चाहिए। सो, वो मेरा कंप्लीट होते होते आठ से नौ महीने लग गए एंड उसके बाद पेमेंट तो मेरा आ गया था। एक्चुअल में हुआ क्या, पेमेंट आ गया था बट बैंक से मैं नहीं निकाल पा रही थी पेमेंट अपना। पता नहीं बैंक वालों को कुछ समझ में नहीं आ रहा, ऐसा कुछ होगा। तो मैं आपको कुछ तीन चार टिप्स दूंगी, अगर आप यूट्यूब चैनल आपका है या, या आप न्यू यूट्यूबर हो या आप यूट्यूब चैनल स्टार्ट करने का सोच रहे हो, मैं तीन चार टिप्स कुछ दूंगी, वो आप वीडियो के लास्ट में ज़रूर सुनिएगा। तो यही हुआ, तो बैंक में पेमेंट आ गया था बट बैंक से पेमेंट निकालते निकालते मुझे दो से ढाई महीने हो गए थे। उसके बाद जाके मुझे मेल आया मोबाइल पर कि आपका पेमेंट क्रेडिट हो गया है आपके अकाउंट में। ओ my God, वो जो मोमेंट था ना, बहुत ही ग्रेटफुल मोमेंट था। एंड uh, ये जो पेमेंट है वो मेरा नहीं है, हम सभी का है, हमारी छोटी सी फैमिली है। ये पेमेंट मैं खुद भी नहीं रखने वाली हूँ, सच में मैं झूठ नहीं बोलूँगी, आपको तो पता है मैं अपनी हर चीज़ें आपसे शेयर करती हूँ। तो ये पेमेंट मैं सबसे पहले गरीबों में दान करना चाहूँगी। एंड हमारा ये मंदिर है घर के बाहर, जो मैं ब्लॉग में बताती रहती हूँ, तो वहाँ पर मूर्तियों की स्थापना करवानी है मुझे, आ, क्योंकि क्या है ना, वो मूर्तियों को मुझे रिपेयर करवा के अच्छे से, तो ये सारी चीज़ें मुझे सबसे पहले करनी है। तो बस यही है ये पेमेंट का मैं यूज़, अभी मैं खुद के ऊपर एक रुपये भी यूज़ नहीं करूँगी, जो भी है दान में you know करूँगी। एंड बस आप लोग का प्यार एंड सपोर्ट बना रहा तो बस ऐसा ही हमारा चैनल धीरे धीरे ग्रो करेगा। एंड आप प्लीज़ ऐसे ही अपना प्यार एंड सपोर्ट बनाए रखिएगा। एंड आपकी जो भी रिक्वेस्ट है प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में कीजिएगा, मैं आपकी कमेंट का बहुत इंतज़ार करती हूँ। एंड येस गाइस, जो भी यूट्यूबर मेरा वीडियो देख रहा है तो उनको मैं बताना चाहूँगी, आपकी जो भी क्वेरीज है या जो भी क्वेश्चन है यूट्यूब चैनल को लेकर, प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, बेफिक्र होके कमेंट कीजिए। हो सके तो मैं रिप्लाई दूंगी, नहीं तो फिर वो जो टॉपिक है उनके ऊपर एक स्पेशल वीडियो बना ही दूंगी। ओके, सो फाइनली बता देती हूँ मेरा पेमेंट कितना आया है। सो, मेरा पेमेंट वैसे तो बताया नहीं जाता है यूट्यूब पे, यूट्यूब की तरफ से जो भी रूल्स रेगुलेशन है वो हम यूट्यूबर्स को फॉलो करने पड़ते हैं, तो आ, नहीं बताया जाता है, ऐसे ओपनली नहीं किया जाता है। बट मैं आपको बता देती हूँ, आप मेरी छोटी सी फैमिली हो। सो, मेरा YouTube payment आ गया है एंड uh, मेरा YouTube payment एक फाइव डिजिट नंबर है एंड ये मेरे लिए बहुत है, बहुत है। भले ही uh, हम अपने मेहनत के दो रुपये कमाएं, लेकिन मेहनत और ईमानदारी के रुपए हैं वो मेरे लिए बहुत स्पेशल है। मेरी लाइफ की फर्स्ट अर्निंग है यूट्यूब, जो मैंने घर पर बैठे ऑनलाइन मैंने रुपए कमाए हैं, वो रीज़न एंड इसके पीछे मेरा कोई हाथ नहीं है, मेरे पीछे मेरे व्यूअर्स का बहुत अच्छी ब्लेसिंग है। So thank you so much, thank you. अब मैं आपको बताती हूँ कुछ तीन चार टिप्स जो भी यूट्यूबर देख रहे हैं वीडियो उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ओके, तो सबसे पहले मैं आपको टिप नंबर वन बताती हूँ कि जब भी आप यूट्यूब चैनल स्टार्ट करें, आप एक रूटीन बनाइए, एक शेड्यूल बनाइए कि आपको दो दिन में या तीन दिन में या हफ्ते में एक बार या डेली वीडियो डालना है। ओके, आपका कोई एक भी बेस या आप कुकिंग से रिलेटेड डाल सकते हो या मेकअप से रिलेटेड डाल सकते हो। अगर आप मेरे चैनल पर देखोगे तो मैं skin, hair, makeup, vlog, you know बहुत नई नई रेसिपीज़, मोटिवेशन वीडियोस भी मैंने डाले हैं। पेरेंटिंग टिप्स भी आप जाके मेरे चैनल पर देख सकते हो। ये सारी चीज़ें मैं डालती हूँ। तो I think मेरा सब मिक्सचर ही है, बट रिसेंटली मैं अभी व्लॉग ही ज़्यादा डालती हूँ। ओके, तो इस तरीके से आप वीडियो टाइम टू टाइम डालिए। टिप नंबर टू कि वीडियो डालने से पहले आप अपना थंबनेल एंड टाइटल पे बहुत ज़्यादा फोकस कीजिए, क्योंकि क्या होता है ना, आपने देखा होगा हम जब भी यूट्यूब खोलते हैं, स्क्रॉल अप स्क्रॉल डाउन करते हैं, तो उसमें क्या होता है ना, जो भी हम देखते हैं थंबनेल पे हमारा फोकस पहले होता है। अगर उस वीडियो के थंबनेल अट्रैक्टिव है, अच्छी है, तो हम थंबनेल के वाया टाइटल पर जाते हैं एंड उसके बाद हम वीडियो पे जाते हैं, राइट। तो बस मैं यही बोलना चाह रही थी। टिप नंबर टू में आपको ध्यान रखना है थंबनेल एंड टाइटल, जी जान लगा दो थंबनेल बनाने में, काफ़ी अच्छी थंबनेल बनाइए। टिप नंबर थ्री कि आप टैग काफ़ी अच्छे डालिए, टैग एंड डिस्क्रिप्शन बॉक्स बिल्कुल अच्छे से फिल कीजिए, उसके बाद ही आप वीडियो को अपलोड कीजिए। मैं क्यों समझा रही हूँ, मुझसे भी मिस्टेक हो जाती है, मैं वीडियो अपलोड कर देती हूँ बट डिस्क्रिप्शन बॉक्स जो है उसको फिल ही नहीं कर पाती।
तो ये चीज़ें ध्यान रखिए, टैग से आपका वीडियो वायरल हो सकता है। ओके, सो ये कुछ दो तीन टिप थी जो मैंने आप लोगों को दी हैं। ये दो तीन टिप अगर आप याद रखोगे तो आपका चैनल बिल्कुल ग्रो होगा, बहुत जल्दी ग्रो होगा और व्यूज़ भी काफ़ी अच्छे आएंगे। तो ये एक छोटा सा वीडियो था जो मैं अपने व्यूअर्स के साथ ये जो टाइम है वो स्पेंड करना चाहती थी। एंड uh, मुझे सच में आज बहुत खुशी हो रही है एंड uh, मैं बयां नहीं कर सकती। मैं आप सभी लोगों को uh, ढेर सारा प्यार देना चाहती हूँ। I love my to all viewers, I love. Okay, so मैं ज़्यादा नहीं बोलूँगी, नहीं तो फिर मैं कैमरे के सामने इमोशनल हो जाऊँगी। एंड uh, मैंने लाइव भी करी थी, उसमें भी मैंने आप लोगों को सबसे पहले बताया था। पता है जैसे ही मुझे पेमेंट का पता चला मैंने अपने फैमिली में भी नहीं बताया, सबसे पहले मैंने लाइव करके आप लोगों को डायरेक्टली बताया, क्योंकि यार आप लोग हो जिसने मुझे सपोर्ट किया है। रियली इतनी मेरी फैमिली का हाथ नहीं है, है बट सबसे ज़्यादा my viewers. Thank you. Okay, तो गाइज़ वीडियो यहीं पर स्टॉप करना चाहूँगी एंड I hope जो भी न्यू यूट्यूबर हैं उनको काफ़ी अच्छी टिप मिली होगी। एंड uh, <laughs> मिलते हैं नए ब्लॉग में नए टॉपिक के साथ एंड बस ऐसे ही अपना प्यार एंड सपोर्ट बनाए रखिएगा। Thanks for watching.